इस प्रोग्लम में हम यहां पर यह दिखाई दे रहा है कि QR by QS QR यहां देख रहे हैं नीचे है QR और यह QS QR अब बड़ी साइड लॉंगर साइड और QS स्मॉलर साइड है इस उकल टू यानि दौनों का जो रेश्यो है इस उकल टू QT QT यह है और अपोन प्यार यह प्यार है और यह गिवन था और एंगल 1 इसकल टू एंगल 2 भी गिवन है और हमने यह शो करना है PQS ट्रेंगल PQS यह है PQS और ट्रेंगल TQR यानि हम स्मॉलर ट्रेंगल PQS का जो सिमिलर है TQR तो एक पर मैं आपको यार दिला दू कि सिमिलर क्या होती है सिमिलर होती है कि उनकी साइड की यानि इन दौनों की जो दौनों ट्रेंगल है इनकी ratio equal है और angle equal है तो हम कह सकते हैं कि ये दोनों triangle similar है तो हम ये देख पा रहे हैं यहाँ पर कि qr by qs तो ठीक है क्योंकि बड़ी triangle के side and smaller triangle के side के ratio है यह और यहाँ पर qt और qr, qt यहाँ पर बड़ी side है और छोटी होने चाहिए ये pq जो की नहीं है देखें देखें तो हमारे पास अगर पी आर की जगे ये pq आ जाता है तो हम कह सकते हैं कि दोनों की side की ratio equal है ठीक है यह बड़ी side यहाँ पर देखें बड़ी triangle की side qr, छोटी triangle की qs बड़ी triangle की side का ratio और अपॉन छोटी triangle का side का ratio यहाँ पर है इसे परकार यहाँ भी यही होना चाहिए बड़ी triangle का ratio और छोटी triangle का रेशो qt बड़ी triangle तो यह ठीक है लेकिन छोटी triangle pr लिखा हुआ है जबकि लिखा होना थी यह pq तो हम पहले यह करेंगे कि pr और pq equal दिखाएंगे वो कैसे दोस्तों यहाँ पर देखें आप देख रहे हैं कि यह 1 is equal to 2 लिखा हुआ है और आप देख पा रहे हैं कि दोनों अगर angle equal है तो आप देख रहे हैं कि किस triangle में है यह triangle आपकी है pqr दिखाई दे रही है आपको यह pqr है आप देख रहे हैं इसमें यह given है 1 is equal to 2 अगर इस triangle में 2 angle equal है तो आप property जानते हैं if two angles are equal then their opposite sides are also equal तो आपके देख रहे हैं कि 1 is equal to 2 है तो pq is equal to pr तो हम pr की जागे pq लिख सकते हैं तो यह प्रूव कर सकते हैं आपर तो हम पहले क्या लिखेंगे इं ट्रेंगल आप देख रहे हैं इस triangle में कोसी triangle में pqr ट्रेंगल pqr में क्या देख रहे हैं कि angle 1 is equal to angle 2 है त तो it means हम यह लिख सकते हैं कि opposite sides are also equal it means pq is equal to pr तो यह हमारे पास यह sides equal हुई तो हम उसके बाद यह कह सकते हैं कि यह हमारे पास given है यह लिख सकते हैं but qr by qs is equal to qt by pr और हम कह सकते हैं कि from equation 1 and 2 1 and 2 से put the value of here pr यहां pr की value रखेंगे तो हमारे पास pq हो जाता है so write qr by qs as this and qt by pr की value हम यहां पर रखेंगी pq आप देख पा रहे हैं कि जो हमें चाहिए था वो हुआ और दो side की ratio इकल हुई और हम और क्या चाहिए दो side की ratio अगर एक angle equal हो जाता है तो आप देख पा रहे हैं कि जो angle यह 1 है यह 1 angle आप देख पा रहे हैं कि pqr में भी आ रहा है और tqr में भी यह angle आ रहा है तो हम यह कह सकते हैं कि जो angle 1 है यह angle क्यों भी कह सकते हैं इसको angle 1 is equal to angle 1 and if two side की ratio equal है और एक angle equal है तो हम कह सकते हैं कि यह जो triangle है यह similar है यह property है आपकी sas congruency similarity आपकी यह property है तो यह हम कह सकते हैं कि यह तोनों triangle similar है यह है side to side की ratio size sas इस reason से हमने केवल यह प्रूव करना था कि pr is equal to pq अगर pr केवल pq रख दिया angle equal है so वो हमारे stangle से है pqr से है so यह हमारे पास सामने प्रूव आ गया कि किस प्रकार से हमने यह प्रूव किया है तो आपके सामने है thank you